हेलो मेरे प्यारे छात्रों, आप सभी का स्वागत है। आज आप सभी को विज्ञान का पेपर हल कराने वाले हैं, ठीक है। आप ये पेपर पहले संपूर्ण पेपर देख लीजिए, ये संपूर्ण पेपर आपको बताने वाले हैं, ठीक है। तो आप वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा। आप बोर्ड के एग्ज़ाम जब देने जाएंगे तो आपको सबसे पहले जब पेपर मिलेगा तो पेपर में यहाँ पे लिखा रहता है अनुक्रमांक, तो पहले आप अनुक्रमांक भरेंगे, फिर इसके बाद अपना नाम लिखना रहता है प्रश्न पत्र पे। ये एक प्रकार का एकदम वायरल पेपर है जो 2025 के बोर्ड के एग्ज़ाम में आपको मैक्सिमम क्वेश्चन देखने के लिए मिलेगा, ठीक है। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पे देखिए, जब आपको पेपर मिलेगा तो यहाँ पे दिया होता है समय, जो समय रहेगा तीन घंटा पंद्रह मिनट का समय मिलता है आपको, और ये पूर्णांक जो रहता है सत्तर नंबर का रहता है। यहाँ पे जो निर्देश कुछ दिया गया है, इस निर्देश के बारे में प्रत्येक पेपर में आप सभी को बता चुके हैं। अभी तक नहीं जानते हैं तो आप इस निर्देश को पूरा पढ़ सकते हैं और समझ सकते हैं। यही निर्देश आपको बोर्ड के एग्जाम में इसी प्रकार से लिखा मिलेगा। तो आपका समय न गंवाते हुए चलिए सीधे प्रश्न को आपको बताते हैं। यहाँ से प्रारंभ होता है खंड अ, जिसमें पहले बहुविकल्पी प्रश्नों को देखेंगे, ठीक है। देखिए उपभाग एक है जिसमें आपको भौतिक विज्ञान के प्रश्न देखने के लिए मिलेंगे। यहाँ पे आपके सामने यह प्रश्न है, प्रश्न को पढ़िए। जिस प्रश्न का आंसर आपको आ रहा हो कमेंट बॉक्स में आप लिख सकते हैं, ठीक है। देखिए पहला प्रश्न आपका क्या है कि किसी अवतल दर्पण पर आपतित प्रकाश किरण दर्पण से परावर्तन के उपरांत अपने ही मार्ग में वापस, ये देखिए वापस आ जाती है। यह किरण मुख्य अक्ष का प्रच्छेदन कहलाता है, यानी उसे क्या कहेंगे। यहाँ पे देखिए लिखा है कि वापस आ जाती है। अब यहाँ पे ऑप्शन पढ़िए, फोकस पर, फोकस एवं ध्रुव के मध्य में, या वक्रता केंद्र पर, या अनंत पर। तो आप सभी को देखिए फ्रेंड्स, आप सभी को पता होगा जब प्रकाश की किरणें वक्रता केंद्र से होकर जाती है तो दर्पण से परावर्तन के बाद अपने ही मार्ग में वापस लौट आती है, और यहाँ पे शब्द भी कहा है वापस आ जाती है। तो यह कौन सा बिंदु होगा, तो वक्रता केंद्र होगा। तो इस प्रश्न का सही जवाब आपका सी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा, ठीक है। चलिए अगले प्रश्न को देखते हैं। आपका अगला नंबर का प्रश्न क्या है कि एक लेंस वस्तु के स्थिति विशेष के लिए, यहाँ पे पढ़िए, सी आभासी सीधा आवर्धित प्रतिबिंब बनता है, लेंस होगा। तो यहाँ पे देखिए क्या बन रहा है आपका प्रतिबिंब, आभासी भी बन रहा है, साथ में कैसा बन रहा है, सीधा प्रतिबिंब। तो इसमें बताना है कौन सा लेंस होगा, तो अवतल लेंस होगा, उत्तल होगा, समतल, अवतल होगा, या इनमें से कोई नहीं। तो आप ध्यान दीजिएगा कि लेंस के बारे में आप सभी पढ़े होंगे कि आभासी प्रतिबिंब और सीधा प्रतिबिंब आप कहाँ पे बनता है, तो उत्तल लेंस के द्वारा बनता है। तो इसका सही जवाब सी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। आप सभी पढ़े होंगे उत्तल लेंस के द्वारा छह प्रतिबिंब बनता है। छह में छठवां जो कंडीशन होता है उसमें आप लोग पढ़े होंगे कि आपका आभासी प्रतिबिंब बनता है, वस्तु से बड़ा बनता है और सीधा प्रतिबिंब बनता है। तो किसमें बनता है आपका, बी वाला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। अगला प्रश्न देखिए, आप सभी प्रश्नों को एकदम तैयार कर लीजिए, ठीक है। यही बोर्ड के एग्जाम में प्रश्न देखने के लिए मिलेगा।
तीसरा नंबर देखिए, नेत्र लेंस की फोकस दूरी में परिवर्तन किया जाता है। आपको बताना है कि जो नेत्र लेंस होता है उसमें किसके द्वारा आप परिवर्तन कर सकते हैं। तो ऑप्शन को ध्यान से पढ़ के इसका आंसर आप दीजिए कि पुतली द्वारा, दृष्टिपटल द्वारा, परितारिका द्वारा या पश्चिमाभी मांसपेशियों द्वारा। यहाँ पे देखिए फोकस दूरी में परिवर्तन करना है, तो फोकस दूरी में परिवर्तन कहाँ से होता है? तो ये पश्चिमाभी मांसपेशियों के द्वारा होता है। इसका सही जवाब क्या हो जाएगा आपका ऑप्शन डी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। ठीक है, अगला प्रश्न देखिए आप चौथा नंबर का कि स्वच्छ आकाश के नीले रंग के लिए उत्तरदायी प्रकाशीय घटना है। तो आपको बताना है कि जो आपका स्वच्छ आकाश होता है वह नीले रंग का दिखाई देता है, तो किस कारण से आकाश आपका नीला रंग दिखाई देता है? तो ऑप्शन दिया है अपवर्तन, प्रकिरण, विवर्तन या परावर्तन। तो आकाश का नीला दिखाई देना ये कौन सी घटना है? आप सभी को कई बार ये टॉपिक पढ़ाया गया होगा। तो ये होता है प्रकिरण। कौन सा होता है? प्रकिरण। तो इसका सही जवाब बी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला प्रश्न देखिए आप पांचवा नंबर का जो है कि किसी विद्युत बल्ब पर 440 वाट 220 वोल्ट अंकित है, फिलामेंट का प्रतिरोध आपको बताना है कि फिलामेंट का प्रतिरोध क्या होगा। तो चलिए इस प्रश्न को पहले लगा देते हैं और लगा के आपको समझाते हैं। यहाँ पे देखिए, यहाँ पे दिया है 440 वाट, इसका मतलब ये P का मान दिया, मतलब शक्ति दिया है P बराबर 440 वाट, 440 वाट। वोल्टेज कितना दिया है? तो V दिया है, वोल्टेज दिया है 220 वोल्ट, ये हो गया 220 वोल्ट हो गया। फिलामेंट का प्रतिरोध पूछ रहा है, तो देखिए फार्मूला क्या होता है आपका, तो P इक्वल टू होता है V स्क्वायर अपन आर होता है, जहाँ पे V वोल्टेज है, P क्या है शक्ति है और R प्रतिरोध होता है। तो यहाँ पे R का मान पता करना है तो R का तिर्यक गुणा कर लिए R यहाँ पे कर दीजिए और V स्क्वायर अपन क्या हो जाएगा, पी आर के जगह पे आ जाएगा। अब यहाँ पे मान रख के हल कर लीजिए, V का मान कितना है 220, स्क्वायर है तो स्क्वायर कर लीजिए, अपान P का मान कितना है 440, तो 440 कर लीजिए। अब देखिए 220 220 दो बार गुणा होगा तो 220, इसलिए कि स्क्वायर का मतलब दो बार गुणा होता है, 440 कर लीजिए। देखिए एक जीरो से एक जीरो कट जाएगा, बाईस से कटेगा कितने बार में, दो बार में, दो से कटेगा 110। तो प्रतिरोध कितना आया आपका 110 ओम आया। कितना आया 110 आया। तो चलिए ऑप्शन में देखते हैं 110 कहाँ पे दिया है, तो 110 देखिए ये दिया है, तो 110 ओम हो जाएगा। तो इस प्रकार के सवाल को आप बहुत डिटेल में आपको बताने वाले हैं, तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा, ठीक है। अगला प्रश्न देखिए छठवां नंबर का कि विद्युत परिपथ में प्रयुक्त होने वाले कुछ अवयवों के संकेत चिन्ह ए दिया है और बी दिया है, दो स्तंभ दिए हैं, दोनों स्तंभ को क्या करना है, सुमेलित करना है, यानी मिलान करना है। तो देखिए आपको कैसे मिलाएंगे, यहाँ पे ध्यान दीजिएगा आप, ठीक है। देखिए ये जो होता है ये प्रतिरोध होता है, लेकिन यहाँ पे जब ये तीर बना दिया जाता है तो वेरिएबल प्रतिरोध हो जाता है, मतलब परिवर्तित प्रतिरोध। तो पहले का किससे मिलेगा, तीसरे से मिलेगा। अब यहाँ पे ऑप्शन में देखिए पहले का तीसरा कौन कौन सा दिया था, देखिए पहले का तीसरा, पहले का तीसरा, पहले का तीसरा। देखिए पहले का दूसरा है तो ये ऑप्शन कभी आपका हो नहीं सकता है। दूसरा आ जाइए, यहाँ पे ए मतलब होता है एमीटर, अब एमीटर यानी कि दूसरा का चौथा है, तो अब दूसरा का चौथा मिला है किस किस ऑप्शन में दिया है, तो देखिए दूसरा का चौथा यहाँ पे दिया है, दूसरा का दूसरा दिया है, यहाँ पे दूसरा का दूसरा दिया, ये ऑप्शन ये ऑप्शन नहीं हो पाएगा। इसका सही जवाब क्या हो जाएगा, ए वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। तो इस तरह आप इसका मिलान भी कर सकते हैं, लेकिन हम पूरे ऑप्शन को यहाँ पे मिला देते हैं और यहाँ पे आप देख सकते हैं। देखिए ये जो तीसरा है विद्युत सेल का है और ये जो होता है आपका तार क्रॉसिंग का है। तो इस प्रकार से आप मिलान करके जैसे आपको आंसर छाट के निकालना बताएं हैं, इस तरह आप ऑप्शन को ध्यान से पढ़ के इस तरह आप आंसर निकाल सकते हैं। ठीक है, चलिए देखिए अगला प्रश्न, देखिए इसी को इंग्लिश में दिया है। अगला प्रश्न देखिए सातवां नंबर का, करा किसी धारावाही परिनालिका को स्वतंत्रता पूर्वक लटकाने पर सदैव स्थित होता है। यानी कहने का मतलब किसी भी आप परिनालिका को स्वतंत्रता पूर्वक लटकाते हैं तो किस दिशा में हमेशा लटकेगा, तो आप सभी को पता है किसी भी चुंबक होता है, चुंबक को कभी भी आप लटकाते हैं तो हमेशा किस डायरेक्शन में होता है, उत्तर दक्षिण में होता है। तो इसका सही जवाब क्या हो जाएगा, सी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। किसी भी चुंबक को आप पकड़ के धागे से बांध के लटकाइएगा, यदि वो लटकाएंगे उसको ना तो हमेशा वो उत्तर और दक्षिण दिशा में ही क्या करता है, वो दोनों दिशा में चला जाता है। ठीक है, अगला प्रश्न देखते हैं। अब यहाँ से प्रारंभ होता है विभाग दो, जिसमें रसायन विज्ञान के सभी प्रश्न पूछे गए हैं आपसे। देखिए आठवां नंबर का प्रश्न क्या है, निम्नलिखित में कौन सी धातु कमरे के ताप पर ठोस अवस्था में नहीं होती। यहाँ पे ध्यान दीजिए, शब्द को पढ़ते समय थोड़ा सा ध्यान से आंसर दीजिएगा, अन्यथा आप गलत कर देंगे। कह रहा है कि उस धातु का नाम बताना जो कमरे के ताप पर ठोस अवस्था में नहीं होता है। देखिए मैग्नीशियम होता है, कॉपर होता है, एल्युमिनियम होता है, लेकिन आपका मरकरी जो होता है कमरे के ताप पर द्रव अवस्था में होता है, जबकि यहाँ पर नहीं वाला पूछा तो नहीं वाला कौन है, मरकरी है। इसका सही जवाब क्या हो जाएगा, बी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। जितने प्रश्न का आंसर आपको आ रहा होगा आप कमेंट बॉक्स में उसको जरूर लिखिए। ठीक है, देखिए नौ नंबर का क्या है आपका कि अम्ल और क्षारक की अभिक्रिया से प्राप्त होता है। तो यहाँ पे देखिए अम्ल और क्षारक की परस्पर प्रक्रिया कराया जाता है, अभिक्रिया कराएंगे तो आपको क्या मिलेगा। तो देखिए अम्ल और क्षारक का जब क्रिया कराया जाता है तो आपको लवण मिलता है, क्या मिलता है, लवण मिलेगा और इसके साथ में जल मिलता है। और इसी अभिक्रिया को अम्ल और क्षारक की क्रिया कराने की अभिक्रिया को क्या बोला जाता है, तो आप सभी को पता है कि उसे उदासीनीकरण अभिक्रिया भी कहते हैं। तो अम्ल और क्षारक की अभिक्रिया के फलस्वरूप क्या मिल रहा है आपको, लवण मिलता है और जल मिलता है, जिसका सही जवाब क्या होगा, डी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा कि अम्ल और क्षारक की अभिक्रिया द्वारा लवण और तथा जल मिलता है। अगला देखिए प्रश्न दसवां नंबर का क्या है, निम्नलिखित अभिक्रिया आपको बताना है कि किसका उदाहरण है। देखिए यहाँ पे सी एच सी ओ थ्री दिया है यहाँ पे ना, सी एच सी ओ थ्री, और ये बन जा रहा है कैल्शियम ऑक्साइड और कार्बन डाइऑक्साइड बन जा रहा है। ठीक है, तो यहाँ पे पूछ रहा है कि कौन सा अभिक्रिया होगा। तो देखिए विस्थापन अभिक्रिया तो होगा नहीं, इसलिए कि एक तत्व दूसरे तत्व को विस्थापित कर नहीं रहा, इसलिए ये वाला ऑप्शन हो नहीं सकता है।
कर द्विविस्थापन, यानी कि दो दो तत्वों का विस्थापन तो हो नहीं रहा तो ये भी नहीं होगा। संयोजन, यानी कि दो तत्व आपस में जुड़ के एक नया तत्व भी नहीं, नया यौगिक भी नहीं बना रहे हैं, इसलिए संयोजन भी अभिक्रिया नहीं होगा। लेकिन जो ये है आपका एक अपघटन अभिक्रिया है, यानी कि आपका एक यौगिक है, दो अलग अलग भागों में क्या हो जा रहा है, विघटित हो जा रहा है, ये कौन सा अभिक्रिया हो जाएगा आपका, अपघटन अभिक्रिया हो जाएगा। तो इस प्रश्न का सही जवाब सी वाला ऑप्शन क्या हो जाएगा आपका, सही हो जाएगा। अगला प्रश्न देखिए आप ग्यारह नंबर का, श्रृंखला का गुण किस परमाणु में पाया जाता है, यानी श्रृंखला का गुण किसमें पाया जाता है आपको ये बताना है, ठीक है। जैसे देखिए कार्बन में पाया जाता है, श्रृंखला मतलब होता है कि जैसे इसी है ना, इसके और सभी और क्या होता है आपका श्रृंखला, जैसे हाइड्रोजन इधर लगाओ, इधर लगाओ, इधर लगाओ, इस तरह इसको बोला जाता है श्रृंखला। इसमें कह रहा है किसमें श्रृंखला का गुण पाया जाता है, कार्बन में, नाइट्रोजन में, फ्लोरीन में, ऑक्सीजन में। देखिए श्रृंखला का जो गुण पाया जाता है इस किसमें पाया जाता है आपका कार्बन में पाया जाता है। इसका सही जवाब कौन सा होगा, ए वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला नंबर का बारह नंबर का सवाल देखिए, निम्नलिखित में एल्काइन है, ठीक है, आपको एल्काइन बताना है, ये आपके सामने चार ऑप्शन है। इसको पढ़ने से पहले आपको यहाँ पे एक पॉइंट बता देते हैं। देखिए एल्केन में क्या होता है, सिंगल बॉन्ड होता है, यानी इस तरह लकीर खींचा रहेगा तो एल्केन होता है। एल्कीन में डबल बॉन्ड इस तरह दो को पाई खींचा रहेगा तो एल्कीन हो जाएगा। और एल्काइन में क्या होता है, तीन को इस तरह खींचा रहेगा तो एल्काइन हो जाएगा। तो चलिए देखते हैं तीन किसमें खींचा, लाइन खींचे, ट्रिपल बॉन्ड किसमें बनाया है। तो देखिए यहाँ पे जब ऑप्शन में देखें तो डबल है तो ये नहीं हो सकता, यहाँ पे देखिए डबल है तो ये भी नहीं होगा, यहाँ पे सिर्फ सिंगल सिंगल है तो ये भी नहीं होगा। देखिए तीन लाइन यहाँ ट्रिपल बॉन्ड यहाँ पे बनाया गया है ना, तो यही क्या हो जाएगा, एल्काइन का सूत्र हो जाएगा, ठीक है, ये हो जाएगा आपका एल्काइन। समझ में आ गया होगा ना, आप इसको देख के एक जगह लिख के आप इसे याद भी रख सकते हैं। अगला देखिए तेरह नंबर का, ईंधन एवं औषधियों के रूप में प्रयोग किया जाता है। तो ईंधन के रूप में और औषधि के रूप में किसका प्रयोग करते हैं आप, एथेनॉल का, एथेन का, या एथेनोइक अम्ल का, या प्रोपेन का। तो देखिए यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, तो यहाँ पे देखिए एथेनॉल जो होता है इसका प्रयोग होता है ईंधन के रूप में भी कर सकते हैं और औषधि के रूप में, दोनों के रूप में किसका प्रयोग किया जाता है, एथेनॉल के। तो इसका सही जवाब ए वाला ऑप्शन आपका सही हो जाएगा। अगला देखिए, अब देखिए यहाँ से उपभाग तीन स्टार्ट होता है, जिसमें आपके जीव विज्ञान के सभी प्रश्न पूछे जाएंगे, यानी चौदह से लेकर बीस तक आपके प्रश्न जो होते हैं जीव विज्ञान के प्रश्न पूछे जाते हैं। अब आपके सामने देखिए सवाल है, ये क्या है कि गुर्दे की इकाई जो उत्सर्जन की प्रक्रिया में भाग लेती है उसे क्या कहते हैं, उसे तंत्रिका कहेंगे, या उसके वृक्काणु यानी कि नेफ्रॉन कहेंगे, या साइ साइटान कहेंगे, या म्यूटान कहेंगे। तो गुर्दे की जो उत्सर्जन की प्रक्रिया होती है यानी उत्सर्जन की जो इकाई होता है उसे क्या कहा जाता है, नेफ्रॉन कहा जाता है। इसका सही जवाब क्या होगा, बी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा, उसे क्या कहा जाता है, नेफ्रॉन कहा जाता है, ठीक है। अगला देखिए पंद्रह नंबर का सवाल जो आपके सामने है, क्या है कि पौधों में जाइलम किसके लिए उत्तरदायी होता है ना, यानी कि आपको बताना है कि जो पौधे में जाइलम होता है किसके लिए उत्तरदायी होता है। तो देखिए यहाँ ज से लिखिएगा ज, यहाँ से ज आपका निकल जाएगा ज, और ल ले लीजिएगा जल, यानी जाइलम से याद रखिए जल, यानी कि जल का वहन पौधों में किसके द्वारा होता है, जाइलम के द्वारा होता है। जल का वहन देख लीजिए कहाँ पे दिया है, ए वाला ऑप्शन क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। जाइलम से आप याद रखिएगा जल। और देखिए भोजन का जब कहेगा ना तो ये फ्लोएम होता है, फ्लोएम के द्वारा याद रखिएगा, फ्लोएम, फ्लोएम के द्वारा क्या होता है आपका, भोजन का वहन होता है, और जाइलम के द्वारा जल का वहन होता है। इसे जरूर आप याद रख लीजिए, बहुत पेपर में आपको पूछा जाता है, ठीक है। अगला प्रश्न, अगला देखिए प्रश्न, स्वपोषी पोषण के लिए आवश्यक है। अब देखिए स्वपोषी मतलब होता है कि जो भोज, जो पदार्थ या जो जंतु या जो पौधा अपना भोजन स्वयं बनाते हैं उसे स्वपोषी कहते हैं। देखिए पेड़ पौधा जो होता है अपना भोजन स्वयं बनाता है, तो पेड़ पौधे के अपना भोजन बनाने के लिए क्या क्या आवश्यकता है, कार्बन डाइऑक्साइड और जल की आवश्यकता पड़ेगा, पड़ता ही है। पौधों में आपको पता है कि पत्तियां में क्लोरोफिल होता है जिसके कारण भोजन बनाता है, और सूर्य के प्रकाश की भी आवश्यकता पड़ता है। तो स्वपोषी पोषण के लिए ये सभी आपको क्या पड़ता है, आवश्यक पड़ता है। तो स्वपोषी पोषण के लिए आवश्यक क्या है, क्लोरोफिल, कार्बन डाइऑक्साइड और जल, सूर्य का प्रकाश। इसका सही जवाब क्या होगा, डी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला प्रश्न देखिए, ऑक्सीजन की उपस्थिति में पाइरुवेट का ऑक्सीकरण कोशिका में किस भाग में होता है, यानी कि आपको बताना है ऑक्सीजन की जो उपस्थिति में पाइरुवेट का ऑक्सीकरण कोशिका के किस भाग में होता है। ऑप्शन दिया है आपका कोशिका द्रव्य में होता है, केंद्रक में होता है, माइटोकॉन्ड्रिया में होता है या अंतःद्रव्यी जालिका में होता है। ये प्रक्रिया कहाँ पे होता है, माइटोकॉन्ड्रिया में होता है। तो इसका सही जवाब सी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला प्रश्न देखिए अट्ठारह नंबर का, मेंडल ने अपना प्रयोग किया था, यानी मेंडल ने अपना प्रयोग, आप सभी को पता होगा कि मेंडल ने अपना प्रयोग मटर के पौधे पे किया था। तो इसका सही जवाब क्या हो जाएगा आपका, बी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा, ठीक है। थोड़ा सा यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, क्या कहा है कि मेंडल ने अपना प्रयोग किया था वंशागत गुणों के अध्ययन के लिए, मटर के उत्पादन के लिए, चावल के उत्पादन के लिए, गेहूं के उत्पादन के लिए। देखिए यहाँ पे थोड़ा प्रश्न पढ़ने में मिस्टेक हो गया है। मेंडल ने अपना प्रयोग वंशागत गुणों के अध्ययन के लिए किया था, तो इसका सही जवाब ये होगा, ए वाला होगा, बी वाला ऑप्शन सही होगा। इसलिए कि मेंडल ने अपना प्रयोग जो किया था मटर के पौधे पे किया था, ठीक है, लेकिन किसके लिए किया था, वो वंशागत गुणों के अध्ययन के लिए किया था। तो इसका सही जवाब क्या हो जाएगा, ए वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। थोड़ा सा इस प्रश्न को ध्यान से पढ़िएगा कि गलती हो जाएगा आपसे भी। उन्नीस नंबर देखिए, निम्नलिखित में से कौन ओजोन परत क्षय के लिए जिम्मेदार है? तो ओजोन परत का जो क्षरण होता है किसके कारण होता है, तो क्लोरोफ्लोरोकार्बन के कारण सबसे ज़्यादा ओजोन परत का क्षरण हो रहा है। तो इसका सही जवाब क्या हो जाएगा, ए वाला ऑप्शन सही हो जाएगा, क्लोरोफ्लोरोकार्बन। ये आपके फ्रिज हो गया, रेफ्रिजरेटर हुआ होता है, उससे ये निकलता है। तो ओजोन परत का क्षरण के लिए जिम्मेदार कौन है, क्लोरोफ्लोरोकार्बन।
अगला प्रश्न देखिए, निम्नलिखित में से कौन आहार श्रृंखला का निर्माण करता है? तो आपको बताना है कि आहार श्रृंखला का निर्माण कौन करता है। देखिए यहाँ पे घास हुआ, घास को क्या खाया? घास को बकरी खाती है और बकरी को कौन खाता है? मानव खाता है। तो ये क्या हो गया? एक आहार श्रृंखला हो गया, ठीक है। जबकि देखिए यहाँ पे जो ऑप्शन दिया, घास को गेहूँ खाता है, ऐसा तो है नहीं। बकरी को गाय खाती है, नहीं। घास को मछली खाती है और मछली को हाथी खाती है, ऐसा भी नहीं। तो एक क्रम में होना चाहिए, घास को बकरी और बकरी को मानव जब खाता है तो एक आहार श्रृंखला का बन जाता है। तो इसका सही जवाब क्या होगा? बी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। आपको सभी प्रश्न आपको डिटेल में एकदम बताए हैं। आपको ये वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में अपनी राय जरूर दीजिएगा। अब देखिए यहाँ से खंड ब प्रारंभ होता है। आप सभी खंड ब के प्रश्नों को देख सकते हैं और इस प्रश्नों का आपको डिटेल में वीडियो चाह रहा है तो आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिए, आपको इसका डिटेल वीडियो भी आपको प्रोवाइड करेंगे। आपको इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, इंपॉर्टेंट पेपर आप सभी को करा रहे हैं, ये सभी पेपरों को आप ज़रूर देखिए, सभी प्रश्नों को एक जगह ज़रूर लिखिए, जिससे आप बोर्ड के एग्जाम में 95% का टारगेट बनाए हैं तो आप आसानी से अचीवमेंट कर सकते हैं, ठीक है। तो आप अपनी राय कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। और वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिएगा और अपने दोस्तों के पास अधिक से अधिक शेयर कीजिए और चैनल को साथ में सब्सक्राइब कर लीजिए।